Rhea, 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 where you Rhea, where you Rhea? हाँ? कहाँ गई, कहाँ गई? नहीं मिल रही है दोस्तों, रिया कहाँ गई? चलो गाना गा के बुला देते हैं यार, ये लोग बॉलीवुड वाले हैं तो इनके भाषा में ही इन्हें बुलाना पड़ेगा, ठीक है भाई। एगो बॉलीवुड वाला गाना तो हमको नहीं इतना आता है, लेकिन एगो बिहार वाला गाना गा देते हैं, ठीक है। हम वो गा करके रिया को बुलाते हैं, काहे कि वो भाग गई है SUSHAnt SINGH RAJPUT case में। जब बिहार पुलिस पहुंच गई है पटना से मुंबई तो वो भाग गई है। अब बताओ भाई, इतना सच्चाई था मन में तो भागने का जरूरत क्या था? काम गलत बोल रहे हैं? अगर गलत बोल रहे हैं तो भाई लोग बताओ। भाग गई है, पता चला है कि नहीं पता चला? Rhea Chakraborty भाग गई है। तो चलो एगो गाना गा के उसको बुलाते हैं, क्या पता आ जाए, काहे कि अभी तो वो सीबीआई इंक्वायरी का मांग कर रही थी। अब बिहार पुलिस पहुंचा, इतना ही में उसका हालत खराब हो गया, अब भाग गई। काहे रे रिया, इतना ही प्यार करती थी तुम सुशांत राजपूत से? अरे यार, खाली पैसा के लिए राजपूत से प्यार कर रही थी क्या तुम? आज तो दस दिन पहले अपने जो मेंटर लोग हैं तुम्हारे, उन लोगों से पूछ करके तुम सीबीआई इंक्वायरी का मांग कर रही थी। अभी बिहार पुलिस पहुंच गया, उतने में हालत खराब। अरे दादा, ई का हो गया। अच्छा रुको, गाना गा देते हैं, क्या पता कोनो कोना में तुम्हारे जो मेंटर लोग हैं तुमको छुपा दिए होंगे, ठीक है। कैसे छुपा दिए होंगे ये भी तुम लोग को बता, भाई लोग आपको हम बता देते हैं इस वीडियो में कि हो सकता है कि इसको भी छुपा दिया गया हो। और कैसे भी बता देते हैं, पहले वो गाना गा करके कहीं इधर उधर छुपल होगी तो उसको बुलाने का एक बार हमको कोशिश करने दीजिए कि कहीं Rhea Chakraborty जो भागी है पुलिस के सामने आ जाए। चलिए हम गाना गा देते हैं को। ए चंपा चमेली अकली अलबेली नैना मिला के कहाँ जात बारू, नैना मिला के कहाँ जात बारू। इतना काफी है ना? किरे रिया कोथा मिष्टी बोलेছি की? <laughs> भाई लोग देख लिया आपने कैसे रिया ने अपने आप को एस्केप किया है, ठीक है। अब मैं बताता हूं कि इसमें क्या-क्या हो सकता है। अगर आपने मेरे पिछले वीडियो को नहीं देखा होगा, उसमें मैंने एक Ravindra Patil case का जिक्र किया है। Ravindra Patil कांस्टेबल वाला जो केस था HIT AND RUN case में, उसका मैंने जिक्र किया था, ठीक है। उस केस में क्या हुआ था कि ऐसे ही जब हियरिंग वाली बात आई थी तो चार साल के लिए Ravindra Patil को गायब कर दिया गया था और मुंबई में ही गायब कर दिया गया था। बताइए, क्या पता रिया को भी लोग गायब कर दे, कहा कि अब तो बात आ गई है बॉलीवुड पे, बात अब आ गई है बॉलीवुड पे, एक फंसेगा तो सब जाएगा, तो काहे नहीं इससे बढ़िया कि रिया को ही गायब कर दे, कहीं ऐसा तो नहीं। देखो भाई, ये मेरा अपना जो है सोच है, ऐसा मेरा हमको अब अंदर से लग रहा है कि ऐसा हो सकता है। आप लोग को क्या लगता है, आप लोग भी हमको कमेंट कर ही दीजिएगा। लेकिन इससे पहले हम आपको बताते हैं कि Ravindra Patil के साथ जो हुआ था HIT AND RUN case में, तो इसमें ये लोग जो है चार साल के लिए गायब कर दिए थे।
यहाँ तो समझो उसके पास उतना पैसा में था भाई, वो कांस्टेबल था। यहाँ पर तो पचपन करोड़, पंद्रह करोड़ नहीं, यहाँ पंद्रह करोड़ नहीं, तिरपन करोड़। SUSHant SINGH RAJPUT के पिताजी का जो अभी बयान आ रहा है, उन बयानों में लिखा जा रहा है, बताया जा रहा है कि SUSHant SINGH RAJPUT के अकाउंट में पचपन करोड़ रुपया था और अब उसके अकाउंट में दो करोड़ रुपया मात्र बाकी रह गया है। बताओ ये पैसा गया कहां? हाय रे दादा, Rhea Chakraborty, मेंटर कहां है तुम्हारे? मेंटर कहां है तुम्हारे? चचा, महेश चचा, ए महेश चचा कहां गए हो? आह रे दादा, महेश चचा गायब हो गए, Rhea Chakraborty गायब हो गए। अब कौन बचा बॉलीवुड में? करण जौहर, सलमान खान, संदीप सिंह, आखिर सूरज पंचोली, आए कौन बचा? आय रे दादा, कोई ना बचा भैया। हम बता रहे हैं अभी एस्केप करके जो भागी है कि भगा दिया गया है कि गायब कर दिया गया, कुछ पता नहीं है। ठीक है, यही है सच्चाई, यही है। देखिए आप लोग बोल रहे थे ना कि आना चाहिए, आना चाहिए। अरे सीबीआई के आने से पहले पटना पुलिस पहुंच गई ना। अब देखिए उसके पटना पुलिस के पहुंचते ही सब सच्चाई बाहर आ गई। और इतना ही नहीं, अब देखिए ना कि कैबिनेट मिनिस्ट्री का जो है मीटिंग हो रहा है। आज तक उद्धव ठाकरे जी कभी इस चीज पे गौर नहीं किए थे, लेकिन अब कैबिनेट मिनिस्ट्री का मीटिंग बैठा रहे हैं, गौर कर रहे हैं। अब डेढ़ महीना से सब गायब थे भाई। उन लोगों को लगा कि एक बिहार का लड़का है, एक आम लड़का है, बिहारी को तो ऐसे भी हम लोग जो है लात जूता कर देते हैं मुंबई में, है ना। बिहारी का तो कोई ऐसे भी पूछ नहीं कर रहा है, लेकिन इतना तो पता नहीं है कि ऐसे ही नहीं कहावत कहा गया है कि एक बिहारी सौ पे भारी। तो अब आया ना ऊंट बाहर के नीचे, आया नहीं आया? कहा करवाना है कैबिनेट मिनिस्ट्री की मीटिंग? आज अगर एक महीना पहले कैबिनेट मिनिस्ट्री की मीटिंग करवाते और सही से ढंग से जांच करवाते तो आज तक अभी तक सब कुछ पर्दाफाश हो गया होता। लेकिन आज पटना पुलिस को पहुंचना पड़ा, जब बिहार को इंटरफेयर करना पड़ा, उसके बाद आप आकर के कैबिनेट मिनिस्ट्री की मीटिंग कर रहे हैं कि भाई कहीं बात आप लोग के आन बान शान पे ना आ जाए। आए कहा कि अब तो आ गई है बातें, क्योंकि महाराष्ट्र पुलिस जो है बातों को छुपा रही थी। और हम एक बात बता देते हैं आपसे, आप लोगों को नहीं मालूम है, लेकिन हम बिहार से हम आपको बात बताते हैं। जो इन्वेस्टिगेशन टीम में गए हैं ना, एक निशांत कुमार करके गए हैं बिहार से, और बहुत ही अनुभवी, बहुत ही तेज तर्रार ऑफिसर है हूं बिहार पुलिस के, ठीक है। अब बता देते हैं, इंस्पेक्टर रैंक के ही हैं, लेकिन बहुत ही तेज तर्रार हैं। अब बहुत ही बढ़िया उनका बैकग्राउंड रह चुका है, बहुत बढ़िया बढ़िया जो है ना केस को सॉल्व कर चुके हैं, तो वो पहुंच चुके हैं, टेंशन मत लीजिए। एक के बिहारी सौ पे भारी। तो अभी भी कह रहे हैं कि जो भी छुपा है, जो भी अंदर अंदर घुसा हुआ है, बाहर निकल के आ जाओ, नहीं तो भाई धीरे धीरे अपने आप सबको भागना पड़ेगा। मजाक नहीं हुआ है, बहुत सीरियस बात है, इस बात को समझ जाइए आप लोग। बाकी का अपडेट तो हम आपको आके देते ही रहेंगे, लेकिन आप लोग भी देखिए ना, कहीं आपके घर के अगल बगल में तो रिया नहीं ना है। हो तो तुरंत हमको वीडियो भेज दीजिएगा।
बना करके तुरंत जो है मुंबई पुलिस को भेज देंगे। हमारे बिहार के डीजीपी बहुत अच्छे आदमी बताते हैं, उनका नंबर भी मेरे पास है, उनको तुरंत हम व्हाट्सएप कर देंगे, बताते हैं। अब बहुत ही अच्छा आदमी है, बहुत निष्ठाप्रिय आदमी है, दिल खोल के बोलते हैं, दिल खोल के ना नौजवानों का ना स्वागत करते हैं, ठीक है। ये हमारे बिहार के डीजीपी हैं गुप्तेश्वर पांडे जी, ठीक है। तो आप लोग के अगल बगल कहीं है तो ढूंढ के देखिए, तो कहीं रिया आपके अगल बगल में तो शिफ्ट नहीं हो गई है। जल्दी से वीडियो बना के भेजिए, हम अभी क्या अभी जो व्हाट्सएप करते हैं अपने गुप्तेश्वर पांडे जी को, और भेजते ही देखिए कैसे Rhea Chakraborty जो है अंदर जाती है। और उसके बाद देखिए कि उसके बाद रिमांड पे किसको किसको लिया जाता है। चलिए अभी के लिए इतना ही, आगे वीडियो में हम आपसे मिलते हैं, क्योंकि आज शाम आठ बजे हम लाइव आने वाले हैं, ठीक है। तो धन्यवाद, मिलते हैं वहां पर। जय श्री राम, जय परशुराम, वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय बिहार।